नमस्कार दोस्तों मैं हूँ चिन्मय चिन्मय गॉड और आप सभी का हाल दिख स्वागत करता हूँ वाइलन के लेसन नमबर 3 में नमस्कार दोस्तों जानते हैं कि यह अलंकार क्या हूता है अलंकार जो है संगीत में बहुत महत्वपूर्ण है बहुत इंपॉर्टेंट है यूदि पूरा संगीत का संगीत जो है इसी से ही बनता है वैसे अलंकार का मतलब है सौंदर करन करना अलंकरित करना सुंदर करना है ना ब्यूटिफिकेशन करना तो यह संगीत में यह रूगल प्ले करता है और अगर हम बहुत सेंपल शब्दों में सबदना चाहे तो अलंकार is different, different combinations and permutation of सुर्ण अलग अलग जो है सुरों के combinations कैसे समझाता हूँ, चिंदा मत करो हमने लास्ट वाले वीडियो में सिखा सारे गमप अधनी सा, सानी धपमा गरे सा, ठीकें अभी पहला अलंकार क्या बन सकता है हम हर सुर को repeat कर सकते हैं दो दो मार कैसे? सासा रे रे गागा मामा पपा धदा नीने सासा नीने धदा पपा मामा गागा रे रे सासा ऐसे हम तीन बार भी रिपीट कर सकते हैं कि सासा सा रे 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 गागा मामा पपा ःदा नीनी सासा फिर उसका उल्टा भी करना है और ऐसे ही चार बार भी कर सकते है सासा सासा रे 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 गागा मामा मा तो दोस्तो एक शब्द है आरोह ये Classical संगीत के अंदर बहुत यूज करते हैं इसका मतलब होता है आरोहन करना पर्वत आरोहन करना चड़ना तो सुरोह को जब चड़ते हैं सुर दीरे दीरे उपर जाते हैं तो उसको आरोह बोलते है और जब साथ सुर उतरते हैं तो उसको अवरोह बोलते है यह बात दिहान रखना आरो मतलब चड़ना, अवरो मतलब उतरना, ascending और descending, ऐसे समझ सकते हैं, तो आपको ऐसे हर अलंकार का आरो अवरो करना है, उतरना भी है उल्टा फिर, है ना, अभी हम एक बहुत ही famous और काम का अलंकार है जो आपको practice करना है, और जो आपके लिए बहुत helpful रहेगा, के अलंकार है वो, उसमें तीन-तीन की combination बन रहे है, कैसे सारेग, मतलब एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, सारेग, रेगम, गमाप, मापध, पधनी, धनी सा, ठीक है ये तो हो गया हमारा आरो हो, अब इसका अवरो क्या रहेगा, सानीध, नीधप, धपमा, पमाग, मागरे, गरे तो दोस्तो आरोह क्या हुआ, सारेग, गमाप, मापध, पदनी, धनी सा, हाना, दिख रहा है ना आपको, फिर उसका अवरो भी करना है, सानीध, नीध, पदाप, माप, माप, माग, मागरे, गरे सा, मैं थोड़ा स्पीड से कर रहा हूं, लेकिन आपको बहुत आराम से करना है, बहुत लोग करना है, ठीक है, अब ऐसे ही, कि तीन-तीन कब बन गिया लंकार, अब चार वाला बन सकता है, ये भी बहुत इंपोर्टन्ट है, कैसे चार का, एक-दो-तीन-चार, एक-दो-तीन-चार, तो पहले हम करेंगे सा से, सारे गमाप, फिर, रे गमाप, गमापद, अब रो करना है तो आईए दोस्तों सीखते हैं कैसे ये सब अलंकार जो है बोग के साथ सही तरीके से प्रैक्टिस करने है दोस्तों बोग जो होती है वो वाईजन की जान होती है प्राण वाईव होती है जैसे हम बिना सासों के नहीं जी सकते हैं वैसे ही इस इंस्ट्रूमेंट की जो सास है जो प्राण वाईव है वो इसकी बोग है ये इसकी जान है तो इसको बहुत सही तरीके से यूज़ करना है यह उसी तार पर, नहीं तो sound ही नहीं आएगा डंग से, और clarity चाहिए, ऐसा नहीं कि आप साब क्लिक कर रहे हो और आवाज बक ही आ रही है, यह दूसरे students की आवाज आ रही है, starting में दिक्कत आएगी मानता हूं मैं, लेकिन focus रखना है, बहुत awareness के साथ practice करनी है, ठीक है, अभी पहला हम अलंकार practice करेंगे, हर सुर को दो बार repeat करेंगे, हाना, सासा, रे रे, गग, मामा, तो नीरी सासा, सासा, नीरी धादर, पापा, मामा, गग, रे, रे, सासा ठीक है, ऐसे आराम से practice करना है, मैंने तो भी तेज किया है, लेकिन आपको और भी धीरे करना है, एक-एक सुर क्लियर निकलना चाहिए, ये बात ध्यान रखना, और वाल्यूम में करना, एकदम कम वाल्यूम में मत करना, ठीक है, उसके बाद हम तीन बार भी कर सकते हैं, कैस सा, सा, सा और ऐसे ही चार शुर भी कर सकते हैं, तो धीरे-धीरे ये सब practice करना है, उसके बाद वो तीन वाला लंकार, तीन तीन वाले group का कैसे सारेगा, रेगा मा, है ना, अभी, हम इस लंकार को दो तरीके से practice कर सकते हैं, एक तो, एक सुर और पूरी वो, कैसे, सा रे गार रे गामा गामा पार मा पधार पधारी दर निसा सा नीधा नीधा पधार पमाग पमाग मा गरे गरे साच और ये तो क्या किया कि हमने सा पूरा इसमें लिया रे ऐसे लिया गा इसे लिया है ना पूरा बोका प्रैक्टिस किया अभी हम हर खंड को एक ही बो में लेंगे कैसे सारे गरे गर्मा गर्मा पार मा पधार पधारी दर निसा समझें और ऐसे फिर चार वला लंकार भी करना है है ना पहले अलग-अलग बो में पूरा और फिर सारे गर्मा एक बो में लेकिन ये ध्यान रखना है पहले तो बहुत तेद नहीं भागना आराम से करना है प्रैक्टिस दीर दीरे प्रैक्टिस कर करके कि अपने आप स्पीड बन जाएगी लेकिन ध्यान रखना है क्वालिटी पर क्वालिटी अच्छी आनी चाहिए दोस्तों ये बड़ा सेंसिटिव इस्ट्रूमेंट है तो फिंगर एकदम सही जगे रखनी है पहले वाइलन सही ट्यून करके किसी करवा लेना है ट्यूनिंग करना सिखाओंगा लेकिन सही ट्यून करवाने के बाद सही जगे आपको उंगली रखनी है ठीक है तो मुझे उमीद है मेरे स्टूडेंट्स को समझ में आया होगा आप सिंसेरली प्रैक्टिस करोगे और अगले वीडियो के लिए तयार रहोगे मस्त रहिए मुस्कुराते रहिए जै हिन जै भारत